बेचारे कल दौड़ दौड़ के हारे, देखो फिरते मारे मारे। पहचानते तो होंगे ही इन दोनों को। कानून इनकी मुट्ठी में रहता तो नहीं, पर ये दोनों इसी गलत फहमी में जीते हैं। हम कानून से राज्य के बब्बर शेर हैं, लेकिन बेचारों ने गलत जगह पंगा ले लिया और लगभग बेइज्जती करा बैठे। तो किस्सा यह है कि के कविता की जमानत याचिका लेकर दनदनाते हुए पहुँच गए सुप्रीम कोर्ट सीजेआई के यहाँ और कहा कि हमें न्याय अभी अभी चाहिए, किसी लोअर कोर्ट में जाने के लिए मत कहिए। अब सुप्रीम कोर्ट तो ठहरी सुप्रीम कोर्ट, तो मुकदमा पेश हुआ जस्टिस खन्ना के पास। खन्ना जी ने छूटते ही कहा कि आना तो आपको नियमानुसार ही होगा, पहले हाई कोर्ट जाइए। सिंघवी साहब का हाल तो और भी बेहाल हो गया। केजरीवाल का मामला तुरंत सुनने की अर्जी दे दिए, वहाँ से भी मुँह की खानी पड़ी। अंततः याचिका वापस लेकर राउज एवेन्यू कोर्ट जाना पड़ा। सारी लीगेसी, सारी अकड़ धरी की धरी रह गई। इससे न्यायालय का इतिहास लिखा जाएगा तो यह लिखा जाएगा कि यह इतिहास का स्वर्ण काल नहीं है। श्री श्री 420 कपिल सिब्बल जी ने कहा, मतलब यह है कि मन माफी फैसला नहीं हुआ तो अंगूर खट्टे हैं। सुप्रीम कोर्ट में जब के कविता को कोर्ट ने कपिल सिब्बल के लाख गिड़गिड़ाने पर भी जमानत नहीं दी तो खिसियाए हुए सिब्बल सुप्रीम कोर्ट पर ही भड़क गए और पागलों की तरह प्रलाप करने लगे। आजकल इनके अच्छे दिन नहीं चल रहे हैं। कांग्रेसी वकील कपिल सिब्बल ने शुक्रवार को बीआरएस नेता के कविता मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की बेंच से कहा, जब इस अदालत का इतिहास लिखा जाएगा तो यह कोई स्वर्णिम काल नहीं होगा। अदालत ने के कविता को कोई राहत देने से इनकार कर दिया, जिन्हें दिल्ली आबकारी शुल्क नीति मामले में ईडी ने गिरफ्तार किया था। सिब्बल सुप्रीम कोर्ट में कविता की ओर से पेश हुए थे, जिन्हें बेंच ने जमानत के लिए ट्रायल कोर्ट से संपर्क करने को कहा था। सिब्बल की टिप्पणी पर पीठ की अध्यक्षता कर रहे न्यायमूर्ति संजीव खन्ना ने कहा, देखते हैं। कविता की रिट याचिका पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति एम एम सुंदरेश और न्यायमूर्ति बेला एम त्रिवेदी की पीठ ने कहा कि उसका विचार है कि वैधानिक प्रावधानों को नजरअंदाज करने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। न्यायमूर्ति खन्ना ने कहा, सैद्धांतिक रूप से हम सभी इस बात पर सहमत हैं कि केवल इसलिए कि कोई राजनीतिक व्यक्ति या कोई ऐसा व्यक्ति जो सीधे सुप्रीम कोर्ट में आने का जोखिम उठा सकता है, सभी वैधानिक और संवैधानिक मूल्यों को दरकिनार नहीं करना चाहिए। पीठ ने बताया कि उसने पहले ही विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ मामले में फैसले की समीक्षा की मांग करने वाली याचिकाओं पर विचार करने का फैसला किया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने धन शोधन निवारण अधिनियम के प्रावधानों और शक्तियों को बरकरार रखा था।
प्रवर्तन निदेशालय ने 2002 के कानून के तहत कहा कि वह इन याचिकाओं के साथ अधिनियम के प्रावधानों को चुनौती देने वाली कविता की प्रार्थना पर भी सुनवाई करेगा। तेलंगाना एमएलसी और पूर्व मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी कविता को 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफ्तार किया गया था और एक दिन बाद ईडी की हिरासत में भेज दिया गया था। ऐसे में क्या कहना है आपका कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।